सर, जो वर्डिक्ट सुनाया है अभी बेंच ने, जिसके अंदर ये कहा गया है कि 370 का जो abrogation था वो असंवैधानिक नहीं था, उसको कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड बताया है बेंच ने, और साथ ही साथ स्टेटहुड रीइंस्टेट करने की बात की है और इलेक्शंस कराने की बात की है। आप पूरे वर्डिक्ट को कैसे देखते हैं, क्या आपका इस पे ओपिनियन?
देखिए, जब ये 5 अगस्त 2019 के फैसले हुए तो जाहिर सी बात है हमने पहले supreme court का रुख किया, क्योंकि अभी हम, हमारा ये विश्वास था, हमारा ये मानना था, ये सारा असंवैधानिक तरीके से किया गया, सारा कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट करके किया गया। तो वही लेकर हमने जो ग्राउंड्स दिए थे उन ग्राउंड्स पर भी हमें ये एतबार था कि ये जो वो फैसले हैं, एक तो स्टेट को विभाजन करने का, हिस्से करने का, और जो 370 जो, जो आइडेंटिटी थी उसको उससे महरूम करने का, तो यहाँ पर लेकिन आज जो फैसला हुआ उससे तो वो काइंड ऑफ डिसअपॉइंटिंग ही है। जो हमारे मुद्दे थे उस सारे मुद्दों को आ, उन में कई एक मुद्दे हैं जो, जो संज्ञान में आ गए। जैसे देखिए, ये कहा गया कि हाँ ये स्टेट के दो हिस्से नहीं हो सकते हैं या हो सकते हैं, उस पर आगे हम देखेंगे। आगे क्यों, आज क्यों नहीं? अगर ये मानना है कि नहीं आर्टिकल 3 के तहत स्टेट के दो हिस्से उसको फ्रैगमेंट नहीं हो सकते, लेकिन आज किसी वजह से supreme court ने उस पर कहा कि ये देखेंगे आगे। तो ये है कि 377 कहा, कहा कि नहीं, एक इंटरप्रिटेशन क्लास को यूज़ नहीं किया सकता है सब सब्स्टिट्यूट चेंजेस के लिए कॉन्स्टिट्यूशन में, आप उसको नहीं, वो कहा गया वो हाँ वो सही है, उस पर हमारे साथ इत्तेफाक किया, लेकिन फिर भी 370 को वही तो बनाया गया था ना रूट, 370 को एब्रोगेट करने।
371 क्लॉज डी को भी supreme court ने कहा कि वो ठीक नहीं था।
नहीं, नहीं, वही, दे, दे, वो, दे, वही ना, वो 367 में किया गया था, एक संशोधन किया था, तरमीम की गई थी, जो इंटरप्रिटेशन क्लास है उससे आप सब्सटेंटिव चेंजेस नहीं कर सकते। आप ये नहीं कह सकते ये, ये एक चीज़ है, ये, ये इंक्लूड करेगा दूसरी चीज़ जो उसके साथ है ही नहीं, ठीक है ना। जैसे कोई भी आप मिसाल ले लीजिए, हम हम कहेंगे ये इंक्लूड करेगा दूसरी चीज़ को, जबकि वो उसके साथ मिलता जुलता है। और फिर कहेंगे जैसे उन्होंने कहा था यहाँ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली इंक्लूड करेगा लेजिस्लेटिव असेंबली एक्सप्रेशन, फिर कहा कि लेजिस्लेटिव असेंबली चूँकि ही दे सकती है फैसला, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली और लेजिस्लेटिव असेंबली दो अलग अलग चीज़ें हैं। जैसे तो वो उस supreme court ने मान लिया हमारा, हमारा जो, हमारी जो थी, लेकिन, लेकिन, लेकिन फिर कहा कि नहीं वो दूसरे तरीके से कर सकते, जबकि वो सरकार का वो पक्ष था, था नहीं।
उसके अलावा सर जो जो इमरजेंसी के दौरान जो प्रोविजन लाया गया कि अब यूनियन जो लोकसभा है वही स्टेट असेंबली की तरह एक्ट कर सकती है, उसके ऊपर
दूसरी बात भी है, और ये जो और तीसरी बात ये है कि कहा गया कि नहीं स्टेट असेंबली की सिर्फ रिकमेंडेशन ज़रूरी है विभाजन के लिए, अगर कोई, लेकिन रिकमेंडेशन तो है, यहाँ तो रिकमेंडेशन ही नहीं है। देखिए वो इसलिए रखा गया था आइन में ताकि ये जब भी फैसले हम करेंगे स्टेट को टेरिटरी को लेकर, स्टेट पे यूनियन टेरिटरी का अलग करने के लिए, तो यहाँ लोगों का इसमें मशवरा हो, लोगों की राय ली जाए। इसी वजह से संविधान में रखा गया नहीं वहाँ की असेंबली का रिकमेंडेशन होना चाहिए, और supreme court ने कहा नहीं उसकी ज़रूरत ही नहीं है उसको, क्योंकि वो पाबंद ही नहीं है उसकी। तो बहुत सारी बातें हैं, जब हमारे पास जजमेंट आ जाएगा ना, सारा जजमेंट आ जाएगा, तो हम इस पर तफसील से इसका सारा देखेंगे।
क्या अब रिव्यू पिटीशन फाइल किया जाएगा सर इस पूरे?
वो देखिए, वो उसका हम फैसला किया करेंगे अभी जो आगे आने वाले दिनों में, जब वो लेकिन ऐसे तो supreme court ने जो फैसला किया तो supreme court को सबको ही एहतराम है, लेकिन ये क्या क्या फैसले हुए, क्या क्या चीज़ें ग्लॉस ओवर की गई, क्या I mean they lost sight of many aspects जिनको करना चाहिए था। जैसे जो जब नवंबर उन्नीस सौ उनचास में जब ये हुआ कि सारी ने रेटिफाई किया कॉन्स्टिट्यूशन, सिर्फ हमारे युवराज ने कहा कि हम मैं नहीं रेटिफाई करूँगा सारा कॉन्स्टिट्यूशन, मैं सिर्फ करूँगा वही जो यहाँ पहले होता था। या आप कहते कि 370 एक, एक इंटीरियम मसला था वो, लेकिन ये 70 साल तक इस्तेमाल किया गया और 50 बार इस्तेमाल किया गया अब बाकी कानून लाने के लिए, तो आप कैसे कहते हैं इंटर में। तो बहुत सारे ऐसे मामले हैं जिन मामलों पर बात होगी, लेकिन जब हमारे पास जजमेंट होगी। और दूसरी बात है, ये तो हमारा सिर्फ एक फ्रंट था, एक महाज था, आई ये जो यहाँ की जंग थी, और जंग है वो सियासी जंग है, वो, वो सियासी जंग है जो उसके लिए देखिए हम वचनबद्ध है लोगों के हुकूक के स्ट्रगल करने के लिए, जुद्दोजहद करने के लिए, वो तो हम कमिटेड है, वो सारे मामले पुरअमन तरीके से हम करते रहेंगे।
एक आखिरी सवाल सर, और बहुत इंपॉर्टेंट आपसे पूछना हो जाता है, जो इलेक्शंस 2024 तक कराने हैं, आप किस नज़रिए से देख रहे हैं, क्या एक्सपेक्ट करते हैं आप उन इलेक्शन?
कौन से इलेक्शंस, किस चीज़ के लिए, पार्लियामेंट के या आप कहते
जो jammu kashmir के अंदर स्टेट के इलेक्शंस, कोर्ट ने कहा है कि 2024 तक।
नहीं, उन्होंने कहा सितंबर तक। देखिए सितंबर के अभी बहुत सा वक्त है, अभी मुझे लगता है कोई दिक्कत नहीं थी पार्लियामेंट के साथ इलेक्शन होती है या पार्लियामेंट पहले होती है। और दूसरी बात है स्टेट के बारे में, रेस्टोरेशन ऑफ स्टेटहुड के बारे में बात होती, जब आपने कहा कि आप रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत ही इलेक्शन कीजिए, उसका मतलब है स्टेट का जो रेस्टोरेशन का वो तो मौखर हो गया ना। देखिए आपने इनडायरेक्टली वो तो मौखर हो गया ना। आपने जब कहा सेक्शन 14 रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत आप इलेक्शन कीजिए 30 सितंबर से पहले पहले, 30 सितंबर तक, लेकिन जब वो रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट की बात की उसी को तो चुनौती थी, तो उसका मतलब है स्टेट का जो है रेस्टोरेशन का वो तो बैठ गया ना मुद्दा।
चलिए थैंक यू सर. तो जो सर का कहना था कि इसमें स्टेट रिस्टोरेशन पहले किया जाए और उसके बाद जो इलेक्शंस का मामला है उसके ऊपर भी अलग अलग ओपिनियंस देखने को मिल रहे हैं। रिव्यू पिटीशन लिहाजा हो सकता है फाइल की जाए, क्योंकि जो पूरा अभी जजमेंट जो वर्डिक्ट आया है इसमें बहुत हद तक खुश नज़र नहीं आ रहे हैं पिटिशनर्स जो हैं, क्योंकि उनका सीधा सीधा लड़ाई थी 370 के abrogation की अनकॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को लेके, उसके ऊपर supreme court ने सरकार के हक में ये वर्डिक्ट दिया है।